हलो फेंट्सवागत है आप सबका आपके अपने चैनल 是啊 पर बारे में. तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए इसको लाइक चैनल को सब्स्राइब पुरना बिलकुल नहीं बूलेगा और बिल आइकन को ज़रूद प्रिस करेगा जिससे आपको मेरी आने वाली हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे बहले आप तक पहुंस सके तो चली मेंस्ट्रल साइकल को समझने के लिए हम सबसे पहले जान लेते हैं इसकी डिफिनीशन तो जो मेंस्ट्रल साइकल होता है इसको हम हिंदी में मासिक चक्र कहते हैं और जो मेंसस होते हैं पिरियड होते हैं इनको हम हिंदी में रजोधर्म या फिर मासिक धंपी कहते हैं तो प is the normal setting of endometrion in the form of bleeding through the cervix and vagina. means, that period is a normal setting in the form of endometrium. endometrium uterus is the inner lining which is the setting of the form of bleeding. from the form of bleeding, from the form of cervix and vagina. means, cervix and vagina through the form of cervix which is the setting of endometrium, which is the setting of periods. यह पीर्यर्स हर मन्त एक निश्चित अंतरान पर आते हैं. किसी भी फीमेर को जब प्यूबर्टी गेन हो जाती है, तो उसके बाद उसके मेंसस स्टार्ट जाते हैं. प्यूबर्टी का फर्स्ट साईन ही होता है मेंसस, जसको हम बोलते हैं मिनार्की. मिनार्की क्या बता है? मिनार्की. मिनार्की is the the first sign of puberty. first sign of puberty. और अगर किसी female को last menses होते है तो उसको हम क्या बोलते है उसको हम बोलते है menopause last menses of life मतलब किसी भी female की life का जो last menses होता है उसको हम बोलते है menopause puberty की जो age होती है puberty age 10 to 16 year रखी गई है और reproductive age 15 to 45 year रखी गई है देखें जो puberty की age है और reproductive age है यह दोलों अलग अलग है puberty की age का मतलब होता है कि जब कोई female puberty को gain करती है तो जो puberty को gain करने का time duration है year है वो 10 to 16 year रखा गया है इसी समय उसको menses start होते है नेक्स है reproductive age reproductive age का मतलब होता है कि जब कोई female conception करने के लिए ever हो जाती है तो उसको हम बोलते है reproductive age जिसमें 15 to 45 year रखा गया है और मेनोपोच की बात करें कि मेनोपोच कब एक female को होता है तो इसके लिए 45 to 50 year के बीच किसी भी female को मेनोपोच होता है मेनोपोच के बार female के जो menses होते हैं वो पूरी तरह से बंद हो जाते हैं अब यहीं जो last menses के बात हम कर रहे थे एक जब और यह time use होता है जब कोई female pregnancy conceive कर लेती है तो उस समय भी हम LMP लिखते हैं LMP का मतलब होता है last menstrual period तो वो हम इसले लिखते हैं क्योंकि अब जो female pregnancy conceive कर लेती है तो मेनोपोच के बात करने के लिए अब यहां पे हम मेनोपोच के बात कर रहे हैं तो वो जो LMP हम लिखते हैं वो EDD के लिए लिखते हैं EDD का मतलब होता है expected date of delivery तो उसको हम लोग calculate करने के लिए LMP लिखते हैं अब यहां पे हम मिनोपोच के बात कर예요 कि हम menstrual cycle कर रहे हैं, summation cycle में जो हम last menstrual period के बात कर रहे हैं, वो अब अगर नर्मल मेंस्ट्रोर सेगल की बात करंए तो उसको मेंड की क्या मेर्या का मतलब होता है नार्मल मेंस्ट्रिवल पेरिड तो यहां पि मैंने हें क्या होता है 1st Sign-up Puberty मतलब first-menses और इसके बात मिनों को च्किते हुआ हूर यह होता है? कि एक गिसी भी फिरियर को 26-30 बात रती डेज की अंतराहल परúp मेंस्ट्रा साइकल उसका चलता है मेंस्ट्रा साइकल किसे कहते हैं? मतलब जो भी मासिक चक्र होता है वह किसे कहते हैं? एक period से लेके दूसरे period के बीच जो time duration होता है जो समयाग अवधी होती है उसी को कहते है menstrual cycle और ये किसी भी female में 26 to 30 days का होता है अब देख लेते हैं कि एक female को during menses कितना blood loss होता है blood loss in one menses ये हम सिर्फ एक menses की बात कर रहे हैं कि एक menses पे किसी female को कितना blood loss होता है अगर हम average की बात करें तो average में 22 to 50 ml blood loss होता है एक female को एक menstrual cycle में और अगर average की बात करें तो 35 ml blood loss होता है किसी भी female को एक menstrual cycle में होती है उसको वन येर में 13 मेंसे साथ हैं कितने मेंसे साथ आते हैं जब में देखा रिप्रोटक्टी टी दिखाथ है कि फिप्टीं 145 होती है तो फिप्टीं टू लग भग 400 मेंसेस होते हैं तो यह एक नॉरमल रेंज दिया हुए कि जो अगर उसको वन यह भी मैंसेस आएंगे तो उसको लग लग 400 मेंसिस आते हैं तो जो प्रॉबर्टी की जो पढ़ना भी जरूरी है जिससे बिल्कुल क्लियर हो जाए तो जो प्रॉबर्टी होती है उसकी जो नॉर्मल एज होती हूँ जो मैंने आपको बताया भी 1518 Venal मे रखी गई है इसके साथ एंट की क bagus होती है अगर आप इस्टेज ऑफ एपुबर्टी देखें इस्टेज ऑफ प्यवट्टी तो जो इस्टेज ऑफ प्यव वいうवट्टी किसके दार दिया गया है यह तेनर मार्सल के दौरा दिया गया है यह ने बताया कि जो पिवर्टी होती है इसके 5 स्टेज होते हैं कितने होते हैं? 5 स्टेज होते हैं कौन-कौन से? 1 होता है थिरार्की थिरार्की का मतलब होता है development of bridged 2 है इड रिनार्की इड रिनार्की का मतलब होता है अपियर ओफ एजिलरी हेर थर्ड होता है प्यूबार्की प्यूबार्की का मतलब होता है अपियर ओफ प्यूबिक hair fourth होता है increase height and fifth होता है milaaki milaaki को हम first man says कहते हैं तो यह जो five stage है यह किसमें आते हैं puberty में आते हैं और puberty में जो सबसे पहला sign होता है क्या होता है? milaaki होता है यह सबी main sign है stage है puberty के जब कभी आपसे question में stage पूछता है तो आप five answer करेंगे लेकिन अगर आपसे first sign of puberty पूछता है तो आप milaaki को answer करेंगे चुकि जो milaaki होता है यही first sign होता है puberty का और इसको first menses भी कहते हैं तो जो first menses होता है milaaki यही से किसी भी human की जो menstrual cycle है वो start हो जाती है और मेरो पूछ तक चलती है अब देख लेते हैं phases of menstrual cycle phases of menstrual cycle देखें जो phases of menstrual cycle यह four होते हैं तो first phase होता है proliferative phase जो 9 से 10 दिन का होता है और यह periods के 14 या 5 पे दिन से start होता है second होता है secretary phase secretary phase जो होता है वो 11 to 12 days का होता है और यह proliferative phase जब समाप्थ होता है उसके बाद ही secretary phase start होता है इसके बाद third phase है pre-menstrual phase pre-menstrual phase होता है यह 2 दिन का होता है और यह जैसे secretary phase समाप्थ होता है वैसे ही pre-menstrual phase start होता है या फिर यह भी कह सकते हैं कि जो pre-menstrual phase होता है यह menstrual phase के दो दिन पहले की जो अवस्था होती है उसको कहते है fourth होता है menstrual phase menstrual phase जो होता है वो 4 to 5 days का होता है तो यहां के जितने भी phase है उनकी time duration साब अलग अलग है 4 to 5 days menstrual phase जाता है menstrual phase जैसे ही समाप्थ होता है वैसे ही proliferative phase जो proliferative phase है यह start हो जाता है चुकि मैंने अभी आपको बताया कि जो proliferative phase है यह 9 से 10 दिन तो होता है लेकिन मेंसेस के 4 या 5 दिन से start होता है तो 4 से 5 दिन menstrual phase जाता है और उसके बाद proliferative phase start होता है जो 9 to 10 देज रहता है अब 9 to 10 देज के बाद जैसे ही proliferative phase समाप्थ होता है वैसे secretory phase start हो जाता है और वो 11 से 12 दिन तक रहता है अब जैसे secretory phase की time duration समाप्थ होती है वैसे ही premenstrual phase की time duration start हो जाती है और यह 2 दिन तक रहता है और इसको में भी क्या सकते है कि जो premenstrual phase होता है यह menstrual phase के 2 दिन पहले ही अवस्था होती है चुकि इसकी time duration है premenstrual phase की वो 2 दिन है तो यह cycle है menstrual cycle का यह इसी तरह से continuity चलता रहता है अब हम सबसे पहले देखेंगे proliferative phase की इसमें क्या होता है proliferative phase को हम समझेंगे HPO axis के थूँ HPO axis क्या होता है यह H का मतलब होता है hypothalamus P का मतलब होता है pituitary और O का मतलब होता है overy तो यह जो थ्री चीज़े मैंने आपको बताए 3 axis मैंने आपको बताए HPO axis के नाम से अगर आप इसको याद कर लेते हैं तो इसली जो proliferative phase है वो आपको बिल्कुल आसानी से याद हो जाएगा proliferative phase का हिंदी में और्थ होता है अंडों सर्ण होना मतलब अंडों का बाहर आना जो mature होते हैं तो कैसे होगा यह सबसे पहले हम पढ़ने है hypothalamus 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 है यह क्या है gland है तो hypothalamus gland होती है यह क्या करती है यह एक हार्मों सिक्रेट करती है कौन सा हार्मों सिक्रेट करती है गुनेडो टॉपिन रिलीजिन हार्मों यह कौन सिक्रेट करता है hypothalamus gland hypothalamus gland दो तरह के हार्मों सिक्रेट करती है एक होता है तो सिधा इफेक पड़ता है किसी चीज में बाहर आनी कि लिए तो जो इसका पढ़ता है जो एंटियूटरी ग्रैंड होती है महां से डो तरह के हार्मोस से एक होता है FSH और दूसरा होता है LH, FSH का मतलब होता है Follicle Stimulating Hormones और LH का मतलब होता है Lutonizing Hormones, ये दोनों जो Hormones होते हैं, ये सीधा effect डालते हैं किस पर Obriefing, किसे effect डालते हैं ये, Obriefing तो जो FSH हर्मोंस है और जो LH हर्मोंस है, इन दोनों का function अलग-अलग होता है, तो पहले हम देख लेते हैं FSH के बारे में, FSH जो हर्मोंस होता है, ये किस पर डाल रहा है, Obriefing पे और जो LH होता है, ये भी फिर डालता है Obriefing पे, अभी हमने या पर देखा था है HP axis, तो H का मतलब hypothalamus gland, hypothalamus ने ये secret किया हर्मोंस, उसके बाद pituitary, antilet pituitary ने FSH और red secret किया, उसके बाद आ गया Obriefing, तो अभी हम देख लेते हैं FSH का बारे में, FSH करता क्या है, FSH जो हर्मोंस होता है, ये Obriefing का growth करता है, और जो follicles होते हैं, ये उनको mature करता है, जो effective follicles होते हैं, उ ओवरी में कितने follicles होते हैं, तो देखिए, जो ओवरी होते हैं, जब कोई female pregnancy conserve करते हैं, और उसका जो fetus होता है, अगर वो female fetus है, तो after 20 weeks, after 20 weeks of pregnancy, जो female fetus होगा, कौन सा? female fetus, उसमें जो follicles होगे, उनकी संख्या कितनी होगी? 7 million, वहीं पर जब fetus का birth जाता है, at birth, तो उस समय जो follicles होते हैं, उनकी संख्या कितनी होते हैं, at birth, 2 million, कितनी होती है? 2 million, और वहीं पर जब female baby जो होता है, वो विवर्टी को गेंगरता है, at puberty time, तो उस समय जो follicles होते हैं, उनकी संख्या कितनी होती है? 4 lakh, 4 lakh, और जब कोई female menopause में पहुँचती है, में पहुचती है, तो उस समय उसमें जो follicles होते हैं, कितने रहते हैं? लगभग 10,000, लगभग 10,000 से भी कम, तो यहां पर देखें, जो follicles हैं, इनका निर्माण तब ही होने लगता है, जब कोई female fetus, during pregnancy 20 week का होता है, 20 week के दौरान ही, जो follicles होते हैं, उनका निर्माण होने लगता है, उस समय जो संख्या होती हूँ, 7 million होती है, 8 birth, जब बेबर डिलीवर होता है, उसके बाद, उसके ओबरी में 2 million follicles रहते हैं, और जब वही पर प्यवर्टी गेन करता है, तो उस समय 4 लाख follicles बच रहते हैं, और मेरो पोज के समय लगभग 10,000 से भी कम follicles पाया जाते हैं, तो यह जो follicles होते हैं, इनहीं के द्वारा जो मेंचोर एक होता है, वो तैयार होता है, तो यहाँ पर हम बात कर रहते हैं, कि जब FSH हार्मों स्क्रीट होता है, और मेंचोर होते हैं, इसमें से सब ही जो follicles होते हैं, वो मेंचोर नहीं होते हैं, जो इफेक्टीव फॉलिकल्स होता है वही मिर्चुर होता है जिसको हम बोलते हैं ग्रोविंग फॉलिकल्स क्या बोलते हैं ग्रोविंग फॉलिकल्स और यह ग्रोविंग फॉलिकल्स जब मिर्चुर हो जाता है तो इसको हम बोलते हैं ग्रैफियन फॉलिकल्स क्या बोलते हैं ग् इसके बाद ये एक हार्मोन्स सिक्रेट करता है। कौन सा हार्मोन्स? इस्ट्रोजन हार्मोन्स. इस्ट्रोजन हार्मोन्स सिक्रेट करता है, तो जो इस्ट्रोजन हार्मोन्स होता है, ये क्या फॉंक्शन करता है? ये जो FSH है, इसके लेवल को कम कर देता है, जो FSH Follicle Stimulative हार यह जो मेच़ोर इसी की वजसे से निठेंट यूरो हो रहे हैं यह जो MSC की वज़ह से फोलिकन ऱेड़ीडन से पर than चलिए जैने करद का रूहlen Estrogen ने की एफ्यस के लेबल को कम कर दिया जिससे जो रेधिक सते मेच्रेशन नहों है और इसके साथ ही जो स्टोजञन हों children है वह क्या करता है यह क्यों करता है जो बढ़नेशन Day र्मों के लेबल को बढ़ा देता है क्योंकि जो ह improvements होता है यही अब आगे का function करेगा FSH का function बस यहीं तक था कि लो जो follicles हैं उनको मेच्वर करें आप एलेच जुए ह Sabbath होगा अब इसका function start होगा तो यहां पर जो graphene follicles थे अब यह क्या होगा कि ग्रेफिन फॉलिकल स्पाइब बन चुका है और अब जो ग्रेफिन फॉलिकल्ट होगी यहाँगी की ऊपरी आउर्ण बन ऌनकी है जिसको हम बोलते हैं कार्पस लुटियम जो एग है उसका बाहरी आवरण है जिसको हम कार्पस लूटियम कहते हैं आर्टर मेचुलेशन जब ग्रैफिन फॉलगस बनता है तो यही कर्णोर्ड होता है किसमें कार्पस लूटियम में अब कार्पस लूटियम क्या होगा? यह रप्चर होगा यह कैसे रप्चर होगा? जब LH का लेबल लूट्नाजिन हार्मोन का लेबल बढ़ेगा तो जो लूटियम में यह क्या होगा? रप्चर होगा और जब यह रप्चर होगा तह भी एक मेच्चोर एक बाहर आएगा जब एक मेच्चोर एक बाहर आता है किस से? और इस से करें तक पहुंचाती हैं चुक्कि ये फैलोपियन ट्यूग में फिंगर लाइफ स्टुक्चर होता है यहीं पर एंपुला लापार होता है यहीं पर फर्ट्लाजेशन का फांग्सान होता है इसी भीए ओवरी से एक रिलीज होता है तो यह फिम्रॉय के थ्रू कैश करके एंपुला तक ले जाया जाता है और इसमें में फ्रॉंचन करती हैं स्वियरी मसल्स यहां एंपुला तक पहुँच जाता है तो फिर वह क्या करता है 24 hour तक वेहर करता है किसका इसमर्ण का अगर 24 conveum के बीच में इसमर्ण उसको मिल जाता है तो फिर dependency हो पाता है जो एक होता है हैं जब यह होता है मतलब जब कार्पसलूटियम रप्चर होता है और बाहर आता है इस to हम बोते हैं आज़ले सन्दफ मतलब अंडों का बाहराना मतलब जो उसका बाहराना कहां से ओबरी से तो कउल तो इसनली हो राया है जो हो राइखक वह गजह से कार्पेस डुट्यमा की बढ़ने की वाजय से यह बाहर आहा था है इसको क्लोंसेत्ता है इसको 他ंदाट करने एंदुप्रिय ने एक व। यह बहुत ज्यादा वैंट्स कुलर हो जाती है। थीक हो जाती हैं। क्योंकि उन्हे पर प्र सप्लाइ भरुपर बढ़ जाती है। उसमें भी लेकाल क्सले करता लाता है। और Indometrium की जो functional layer है, उसमें three layers का निर्मार होता है, कौन-कौन सी three layers होती है, उसमें, first होती है, vessel layer, second होती है, functional layer, and third होती है, spongy layer, लेकिन जब conception नहीं भार रहता है, उस समय मतलब non-pregnant stage में, जो Indometrium होती है, उसकी thickness 2 mm होती है, कितनी होती है, 2 mm होती है, लेकिन जब कोई female conception कर लेती है, तो उस समय जो Indometrium की thickness है, वो 3.5 mm हो जाती है, मतलब बढ़ जाती है, तो यहां पर बात कर रहते है, vessel layer, functional layer, और sponge layer की, यह सबी क्या है, Indometrium की layers है, तो जो functional layer होती है, वो 1 mm थीक हो जाती है, जो sponge layer होती है, वो 2.5 mm थीक हो जाती है, तो यह जो thickness होती है, functional layer की 1 mm और sponge layer की 2.5 mm, यही मिला गे बनता है, 3.5 mm, यह during pregnancy, जो Indometrium की थीकने से, उसके हम बात कर रहा है, और यह 2 mm non-pregnant stage की बात कर रहे है, तो कि यह सब किस के लिए तो होता है, जो estrogen hormone होता है, उसके effect की वजह से होता है, तो जो proliferative phase है, प्रो लिफरेट्यो फेज, उसमें जो फेज होता है, कहां तक का होता है, कार्पस, pluti, जैसे ही rupture होता है, rupture होने के बाद, जो एक है वह रिजिवा, इसको हम बोलते है, और यह अ होता है सिद्रक्त देंशानकों को ल difeस को lesson होता है लुका सब्सक्राइब कि आड़ा वहता होता हैं में ठाल से काउंट कर ऑफेज का है उसकर में सब्सक्राइब करें और यहां सेध़ के मिन्स्राइब सब्सक्राइब तोटल कितना हो गया फूटीन डिज तो जो चॉदामा दीन होता है उसी दिन क्यों लेशन होता है और कि किसी किसी कुमिन पें होता है उस पेंन को मेडिकल में कहते हैं मिटल को इस चिमर्ज Ja । तो जो मिटल इस चुमर साइन है यह प्रोलिफरेटिव प्रेस से रिलेटेड है और यह और लेशन के समय होने वाला पेन है जिसको कोई फीपी में नौर्मली फील करती है मैं तो यहां पर माल करतें ऑव्रेशन थी और इसन मीं क्या हो कि में बाहर आ गाये अब चोघमें अगोते हैं उनको कितना टाइम कितना तौंने में तो लात जाएं कि अधार्या मिटा होने ऑफ्रेश बनता है बहुत बात जाम पूछा भी क्या सब्लाब हैं जो ऑबलेशन के लगता है तो सो 18 देज्स का समीय लगता है me go होने में कितना होता है कि 15 दिन वां छोता है आप देख karşıया सिक्रेटॡरी अब इतक हमने पढ़ा प्रोलिफरेटिव फेज इसमें गया था कि जो हाइपोथायलमस ग्लैंड थी वहांसे उसका फॉंक्शन स्टाट को और और जो आवलेशन तक प्रोसेस था वहांने किसमें पढ़ा प्रोलिफरेटिव सेट्प्र सब्सक्रां में से सीट्रीटेट्री कहां से स्टार्ट होता है यह स्टार्ट होता है कपा के बनूंची में इसक वह हार्मोंस हुक्रीट करता है इसलिए इसको secretary face भी कहते हैं तो जो कॉरिस को इंदो तरह में पर्सक्राइब करता है शेखोश करता है श्राट होता है इस्टार्टिंग करता है लेबल यह ज्यादा करता है यह फांक्षन करता है अगर यह सोच करता है यह नहीं हुआ यूटर्स की इनर लेयर होती है इंडुमेट्रियम वह क्या होती है इंडुमेट्रियम और होती है प्रिपेर होती है जो कंसेप्शन का प्रोड़क्ट होता है उसके कर हें वहांनों इम्प्लाइन क्प्लाइशन उसके 3 मुंन के बाद ही प्लासेंट काße निरुमाड होता है त्री मन तक प्लासेंटा आपना function नहीं कर पाती है उसका सिर्फ formation होता रहता है तो त्री मन तक जो बच्चे को nutrient चाहिए वो किसके थुरू मिलता है यह जो कार्पस, luteum है यही उसको nutrient देती है किस रूप में कार्पस, luteum, varum के रूप में चुकि जब conception गो जाता है तो जो का कार्पस, luteum, varum में और जब तक प्लासेंटा का निर्मार नहीं होता है प्लासेंटा अपना function नहीं करती है तब तक जो कार्पस, luteum, varum है यह अपना function करती रहती है आप जो होता है जो लिए फिर वी नहीं किए यह यहीं हार्मोन के द्वारा प्रिंद सी को डिट्र करते हैं जब हम यूरीन टेस्ट करते हैं तो उसमें यह सीजी जो होता है इसी के लेवल के थ्रू हमको यह एडेंटिफाई होता है कि जो फिमेल उसने प्रणनसी कन्सीब किया या फिर नहीं किया या फिर अगा हम व्लड तेस्ट करते हैं तो उस में हमको HCG की लिवल की होजे से ही पता चलता है जो होता है ये में डोल प्ले करता है विदु को तो कारपसूटियम की बात कर रहे थे कर्ता रहता है जब तक ट्रासिंटा त्यार में प्रिपेर होने में 12 वीक का समय लगता है कितने सब्सक्राइब में करने लगती है और तो समय के बार करने लगता है यह त्थीरे-दीरे तो यह फॉंसन किस पर डिपेंड करता है अगर अगर कंसेप्शन नहीं हुआ तब क्या होगा तब जो इस्टोजन का लेवल है वह डिक्रीज है और जो इस्टोजन होता है यह एक तरह का वैसो डालेटर ही होता है क्या होता है वैसो डालेटर होता है वैसो डालेटर होता है कि जो ब्लट वैसल्स वोती हैं को डालेट करना तो जो स्टॉयन होता जब इसका लेवल कम होगा कभ कम होगा जब कार्पस लूटिएम मतलब जो एक है वो recruitցथ नहीं होगा तो ऊस समय जा इस्टॉयन का लेवल कम होगा तो यह बही सब्सक्राइब करने लागे बहीा वेशी कॉंस्टिक्टर का वैसो, और वैसो, आं कोव Fashion कर दर्मत करें तो जो भी Yamie है, जो यूट्ट्श हो गा, उसकी व्लाड्ड वैसाल का इसमें क्या होगा, वह क्या होगा, हाइपोक्jatरों क्या होगा, जिसकी व्लाड्ड वैसाल होगा, हैकोक्सिया होगा हाइपोक्सिया होगा, इस्चीमिया होगा, तो इस तरह से जो वैसो कॉंस्ट्रिक्टर है, इसकी वज़े से जो भी यूट्राइन ब्लड बैसाथ होती है, उनमें हाइपोक्सिया और इस्चीमिया कंडिशन होती है, जिसकी वज़े से जो यूट्रस की सेल्स होती है, वो क्या यह जो सेडिंग होती है यह बाहर नहीं आतिपल की यह यूट्रस में ही कलेक्ट होने लगती है और इसको एक टोम भी दिया गया जिसको हम बोलते हैं हिमाटो मेट्रा हिमेटोमेट्रा हिमेटोमेट्रा का मतलब होता है ब्लड कलेक्शन इंदा यूट्रस तो यूट्रस में जो हिमेटोमेट्रा के रूप में ब्लड कलेक्ट हो रहा है वो किस वज़े से हो रहा है प्रापर ब्लड नहीं मिलें की वज़े से जो सेल डेड हो रही है वो सेडिंग क के रूप में ब्लेडिंग के रूप में क्या हो रही है टूट रही है जिसकी वजह से हमेटोमेट्रा के रूप में ब्लेडिंग के रूप में वह कालेक हो रही है यूट्रस में अब जब यूट्रस में ब्लड कलेक्शन हो जाता है तो उसके बार क्या होता है कि जो ब्लड कले को अब नहींब करके नहीं हरता है तो एक हार्मोन सिक्रीट होता है जिसको बोलते हैं ऑक्सीटोसीन जिसको बोलते हैं ऑक्सीटोसीन हमने पड़ा था प्रोलिफरेटिव फेज तो प्रोलिफरेटिव फेज में जो हाइपो था वहां से जब गुनेडोट्रॉफिन हार्मोंस रिलीज हो रहा था तो वह एफेक्ट डाल रहा था पुस्टेर पुआलायन को और पुस्टेर हो रहा है और आप रहा चाहां तो यह पे आपके दो कोशब्न एक छया है कि जो एंटेरेण प्रिटिटर किaty कंप्यक्षक्षक करना जो यू ट्रस की मस्कूलर लेयर हती है मायोमेट्रेम बहुती है लेकिन यह किसमी होता है यह जब स्परतों करें तो इहां तक का जो प्रोसेस में फज में सकना साथ थर्ड क्या है थर्ड है प्रिमेंस्ट्रल फेज में बताया की तो तो टोच में जो यह अपना फंक्शन करता है आउसों जो माईयो डियर होती है मौसल मौस्कुलर लेयर होती है यूटास की उस्टो क्या करता है हुआ है जब उसमें कॉन्टराइट होते हैं तो जो ब्लड कलेक्ट हुआ है इट्रस में हमेटो में रूप में वो क्या होता है वह प्रिपेर होने लगता है बाहर आने लिए वजाईल ट्रैक के थूप तो जो प्री मेंस्ट्रल फेज है दो दिन का इसी में आक सोटोसीन अप वार आता है जिसको हम बोलते हैं मैंस तो यह जो मिन्स्ट्रा साइकल यह एपड़ी मन्त ऐसे ही चलता रहता है अगर हम इसको नॉर्मली एक साइकल के थ्रूपढ़ें तो जैसे माल लज्यें ये एक साइकल है अगर हम यहां से प्रोलिफाट्व फेज से स्टार्ट करते हैं तो प्रोलिफ की फेज जो है वह नौ से डसनींक का हुआ और इसमें और रिसनली आशोसी हुआ सब्सक्राइब वेस्ट वो कड़ा डियुबन न 누ntyre proportionaclae सब्सक्राइब के इसे में बढ़ डू कोन करता है जो न क्या फेसे में अताए मिस्ति अटार मिजस को सक्राइब परेस्ट्रे में लून राइब कका सब्सक्राइब तो यह जो साइकल है यही कांटिनुवसली चलती रहती है इसी को बोलते हैं मेंस्टर साइकल तो फ्रेंट्स I hope कि आज की वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ भाई होगी बहुत सारे कोशन और बहुत सारे डाइट्स आपके इसमें क्लियर हो गए होगे तो मिते हैं अग सकत्रव पंधे ग्राइट के रहाँ मेंस्टार होगी निक वालती है तो मिते हैं धे तो मिते हैं आपके ज़ेगाम सबती हैं आपके लाईट्स